नमस्ते दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। nitin chandila और पवन साहू लड़ाई हो तो कौन जीतेगा? प्रसिद्ध बॉडीबिल्डर और फिटनेस विशेषज्ञ nitin chandila Gurjar Bharat के फतेहपुर चंदेला, फरीदाबाद से हैं। चौदह अगस्त उन्नीस सौ सत्तानवे को सत्ताईस साल के हो गए नितिन को अपने गुर्जर मूल और भारतीय पहचान का प्रतिनिधित्व करने पर गर्व है। बॉडीबिल्डिंग के प्रति उनकी प्रतिबद्धता और प्यार ने उन्हें कई सम्मान और सोशल मीडिया पर बड़ी संख्या में फॉलोअर्स दिलाए हैं। प्रारंभिक वर्ष और शिक्षा। नितिन का करियर फतेहपुर चंदेला में शुरू हुआ, जहां उन्होंने बी बी ए की डिग्री हासिल करने के लिए फरीदाबाद के D A V institute of management में दाखिला लेने से पहले करमवीर पब्लिक स्कूल में पढ़ाई की। उन्होंने खुद को बॉडीबिल्डिंग पेशे के लिए समर्पित करने के लिए कॉलेज छोड़ने का फैसला किया, जिसने फिटनेस के प्रति उनके स्थायी प्रेम के कारण उनका पूरा जीवन बदल दिया। परिवार का समर्थन। नितिन भाग्यशाली है कि उन्हें अपने परिवार, विशेषकर उनकी मां मंजू चंदियाल और पिता महिपाल चंदीला का लगातार समर्थन मिला है। उनके भाइयों रॉकी और पवन चंदीला के साथ उनके मजबूत रिश्ते भी उनकी उपलब्धि में एक प्रमुख कारक रहे हैं। व्यक्तिगत जानकारी। nitin chandila का वजन एक सौ दो किलोग्राम और लंबाई छह फीट एक इंच है। उन्होंने प्रियंका चंदीला से शादी की है और उन दोनों का एक बेटा है। बॉडी बिल्डिंग का जुनून। नितिन के पिता ने बचपन से ही उनके शरीर सौष्ठव के जुनून को बढ़ावा दिया। जब वो दसवीं कक्षा में थे तब उन्होंने जिम जाना शुरू कर दिया और अपनी काया बदलने के प्रति दृढ़ प्रतिबद्धता दिखाई। अपने परिश्रम, प्रतिबद्धता और पिता के निर्देशों के कारण वो जल्द ही भारत के सबसे कुशल बॉडी बिल्डरों में से एक बन गए। फिटनेस इन्फ्लुएंसर और उद्यमी। प्रतियोगिताओं में सफल होने के अलावा नितिन एक सफल फिटनेस उद्यमी और प्रमाणित निजी प्रशिक्षक भी हैं। वह फिटनेस गैराज एंड स्पा के गौरवान्वित मालिक भी हैं। नितिन अपने जिम और यूट्यूब और इंस्टाग्राम जैसे ऑनलाइन प्लेटफार्मों के माध्यम से महत्वाकांक्षी बॉडीबिल्डर और फिटनेस उत्साही लोगों को प्रेरित और प्रेरित करते हैं, जहां उनके लगभग एक मिलियन अनुयायी हैं। स्वास्थ्य और शरीर सौष्ठव पर उनका अपना यूट्यूब चैनल बहुत सारी जानकारी और सुझाव प्रदान करता है। मान्यता एवं उपलब्धियां। बॉडी बिल्डिंग के क्षेत्र में nitin chandila को उनकी प्रतिबद्धता और प्रेम के परिश्रम के कारण कई सम्मान प्राप्त हुए हैं। विशेष रूप से उन्होंने दो हज़ार इक्कीस में मिस्टर हरियाणा और दो हज़ार बाईस में मिस्टर इंडिया में स्वर्ण पदक जीता। उन्हें दो हज़ार अठारह में एन बी बी वाई द्वारा मिस्टर वर्ल्ड नामित किया गया और दो हज़ार उन्नीस में आई बी बी एफ टूर्नामेंट में चौथा स्थान हासिल किया। सम्मानित प्रो पर नितिन का कब्जा है। एन बी बी वाई का कार्ड बॉडी बिल्डिंग समुदाय में एक उल्लेखनीय उपलब्धि है। दो हज़ार तेईस में उनकी अनुमानित कुल संपत्ति लगभग रू दो करोड़। विवाद। nitin chandila दो हज़ार बाईस के मिस्टर इंडिया विजेता थे और उन्हें कई यूट्यूबर्स से विवाद और निंदा का सामना करना पड़ा। उन्होंने अपने सोशल मीडिया चैनलों पर पोस्ट किए गए उत्तर वीडियो में इन मुद्दों को संबोधित करते हुए प्रतिक्रिया व्यक्त की। ब्रांड प्रचार और सोशल मीडिया उपस्थिति। nitin chandila एक फिटनेस इन्फ्लुएंसर होने के साथ साथ एक ब्रांड एम्बेसडर भी हैं। अपने प्रसिद्ध सोशल मीडिया अकाउंट पर वो अक्सर उन ब्रांडों का प्रचार करते हैं जो फिटनेस और स्वास्थ्य से संबंधित हैं। उनकी लगातार पोस्टिंग के कारण इंस्टाग्राम पर उनके समर्पित फॉलोअर्स हैं, जहां वे वर्कआउट तस्वीरें और फिटनेस सलाह देते हैं।
सोशल मीडिया नेटवर्क पर नितिन अक्सर अपने प्रशंसकों और फॉलोअर्स के साथ बातचीत करते हैं। उनके इंस्टाग्राम अकाउंट पर छह सौ शून्य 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 से अधिक फॉलोअर्स उनकी फिटनेस यात्रा के प्रति अपनी प्रशंसा और प्रेरणा की इच्छा दिखाते हैं। इसके अतिरिक्त उनके यूट्यूब चैनल पर पचहत्तर हजार से अधिक ग्राहक हैं, जहां वो उपयोगी फिटनेस सलाह और वीडियो पोस्ट करते हैं। नितिन की कुल संपत्ति। फिटनेस क्षेत्र में नितिन चंदीला की उपलब्धियों ने उन्हें अमीर बना दिया है। दो हज़ार इक्कीस तक उनकी अनुमानित कुल संपत्ति पाँच डॉलर मिलियन है। हालांकि वह विज्ञापनों और अन्य स्रोतों से भी पैसा कमाते हैं, लेकिन उनके राजस्व का सबसे बड़ा स्रोत ब्रांड विज्ञापन है। सकारात्मक प्रतिष्ठा और धर्मार्थ दान। नितिन ने अपने पूरे करियर में संघर्षों से परहेज किया है और उनकी प्रतिष्ठा सकारात्मक रही है। वो मानवतावादी होने के लिए भी प्रसिद्ध है। नितिन ने गैर सरकारी संगठनों और ट्रस्टों को बड़ी मदद दी है, कई लोगों को शैक्षिक अवसर प्रदान किए हैं। हालांकि वो अपने धर्मार्थ योगदान को गुप्त रखना चाहते हैं। फिटनेस समुदाय के लिए एक प्रेरणा। फिटनेस के प्रति अपनी प्रतिबद्धता, दृढ़ता और जुनून की बदौलत नितिन चंदीला ने खुद को कई फिटनेस प्रेमियों, विशेषकर युवाओं के लिए एक आदर्श के रूप में स्थापित किया है। सबसे कम उम्र के भारतीय बॉडीबिल्डर और फिटनेस मॉडल के रूप में उनकी उपलब्धियों ने कई लोगों को सक्रिय, स्वस्थ जीवन जीने के लिए प्रेरित किया है। फिटनेस क्षेत्र में नितिन की उपलब्धियां और सफलता उन भावी फिटनेस उत्साही लोगों के लिए एक उदाहरण और मार्गदर्शक के रूप में काम करती हैं जो अपने जुनून को आगे बढ़ाना चाहते हैं। कम ज्ञात तथ्य। उनकी उपलब्धियों के अलावा नितिन चंदीला के पिता ने उन्हें बॉडी बिल्डिंग के लिए प्रेरित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और वह पहली बार ऑनलाइन कोचिंग के माध्यम से इस खेल से परिचित हुए। नितिन भारत की ओर से प्रसिद्ध मिस्टर ओलंपिया प्रतियोगिता में भाग लेने की इच्छा रखते हैं। नितिन चंदीला का भविष्य। नितिन चंदीला गुर्जर अपने निरंतर समर्पण और लगातार बढ़ते प्रशंसक आधार के कारण फिटनेस और बॉडी बिल्डिंग के क्षेत्र में और भी अधिक ऊंचाइयों तक पहुंचने के लिए तैयार है। अपने उत्साह, दृढ़ता और ठोस समर्थन नेटवर्क की बदौलत वह आने वाले कई वर्षों तक उद्योग में एक ताकत बने रहेंगे। निष्कर्ष। एक छोटे से भारतीय गांव से एक प्रसिद्ध बॉडी बिल्डर और फिटनेस प्रभावशाली व्यक्ति बनने तक नितिन चंदीला गुर्जर की प्रेरणादायक यात्रा उनके अदम्य समर्पण और कड़ी मेहनत का एक स्मारक है। उनकी दयालु शुभकामनाएं और सेलिब्रिटी युक्त अपील विशेष क्षणों को वास्तव में असाधारण बनाने की क्षमता रखती है, क्योंकि वो फिटनेस उद्योग में लहरें पैदा करना जारी रखते हैं।